केंद्र सरकार के One Nation One Election को लेकर आखिर स्टैंड क्या है, ये शब्द आप काफी सुन रहे होंगे। दरअसल केंद्र सरकार ने इस मसले पर यानी एक देश एक चुनाव को लेकर बड़ा कदम उठाते हुए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित कर दी है। पूर्व राष्ट्रपति की अध्यक्षता में कमेटी गठित हुई है। कानून के सभी पहलुओं पर विचार करेगी कमेटी और एक देश एक चुनाव की संभावना का पता लगाएगी। कमेटी लोगों की राय लेगी, लोगों से बातचीत करेगी। One Nation One Election के विचार का मतलब देश में लोकसभा राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराए जाने से है और अचानक से इसलिए One Nation One Election को लेकर आप इन दिनों सुन रहे होंगे बीते कुछ घंटों से कि आखिर एक नई बहस छिड़ गई है, नई चर्चा शुरू हो गई है। अखबारों में, टीवी चैनलों में One Nation One Election को लेकर काफी सुर्खियां हैं, काफी चर्चाएं हैं। हालांकि एक बड़ा फैसला आज सुबह सरकार ने लिया और खबर यह आई है कि देश के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। हालांकि इस मसले पर देखिए अलग-अलग प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। इधर मध्य प्रदेश BJP के अध्यक्ष हैं वीडी शर्मा, उन्होंने One Nation One Election को लेकर अपना बयान दिया है। उनका कहना है कि जनमत के आधार पर इसका फैसला होगा। BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने One Nation One Election के मसले पर कहा है कि वन राशन पर चर्चा हुई है, ऐसे कई काम देश में हुए हैं, one election पर चर्चाएं होती रही हैं, जनता के बहुमत के आधार पर प्रधानमंत्री फैसला लेंगे। रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में ये कमेटी गठित की गई है और बता दें आपको, अगर ये फैसला लिया जाता है, सरकार इस पर अमल करती है और अगर जल्द ही इसे अमली जामा पहनाया जाता है तो जाहिर है ये Modi Sarkar के उन बड़े फैसलों में फैसला शामिल हो जाएगा जिसे अब तक अलग बड़े फैसलों में याद किया जाता है। पिछले लगभग 10 सालों में, चाहे फिर वो कश्मीर से धारा 370 हटाने का फैसला हो, डिमोनेटाइजेशन जिसे नोटबंदी कहा जाता है वो फैसला हो, तीन तलाक का मसला हो, देश में एक टैक्स प्रणाली जीएसटी लागू करना हो, तमाम जो बड़े फैसले Modi Sarkar ने 2014 के बाद से लिए हैं उनमें एक फैसला ये भी बड़ा फैसला होगा अगर ये इंप्लीमेंट होता है, फैसला अमली जामा पहनाया जाता है तो। रामनाथ कोविंद इस कमेटी की अध्यक्षता करेंगे, लोगों से चर्चा होगी, संवाद होगा। हालांकि देखिए इन दिनों आप सुन रहे होंगे बीते कुछ घंटों में चर्चाएं काफी तेज हो गई हैं और इस पूरे मसले पर मध्य प्रदेश BJP के अध्यक्ष वीडी शर्मा का क्या कुछ कहना है, आपको उनका बयान सुनाते हैं।
One Nation One Election की चर्चा देश के अंदर जनता में ये चर्चाएं हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी जनमत क्या चाहता है और जनमत क्या कहता है उस पर माननीय प्रधानमंत्री जी ने या देश के नेतृत्व ने इन बातों पर चर्चाएं की हैं, लेकिन इनके समाज में इन पर एक मत बनना, तो माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार इस बात को कहते रहे और भी हमारा नेतृत्व तो कहता रहा है ये समाज की, देश की जरूरत है, इसलिए इस प्रकार की व्यवस्थाओं में आगे क्या होगा ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन इन बातों की चर्चाएं समाज के अंदर हैं।
चलिए, वीडी शर्मा साहब को आप सुन रहे थे, लेकिन देखिए जाहिर है पॉलिटिकल रिएक्शंस जो आ रहे हैं तो हम आपको सुना ही रहे हैं और सियासी समीकरण भी इस पर क्या होंगे ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन इस वक्त ज्यादा जानकारी के लिए इस खबर पर हमारे साथ भोपाल से हमारी सहयोगी अमृतांशी जोशी इस वक्त लाइव जुड़ गई है, उनसे हम बातचीत करेंगे। अमृतांशी, बीते कुछ घंटों से यह शब्द बड़ा प्रचलित है, One Nation One Election, एक देश और एक चुनाव। ये कोई पहली मर्तबा नहीं है, इसको लेकर पहले भी कई चर्चाएं हो चुकी है, लेकिन मुंबई में बैठक होना आईएनडीआईए की, इधर विशेष सत्र संसद में बुलाया जाना और एक नई बहस चर्चा का विषय छिड़ गया है। मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में आपसे समझना चाह रहा हूं, वीडी शर्मा ने इस पर बयान दिया है, प्रधानमंत्री कभी भी फैसला ले सकते हैं, वो कह रहे हैं। मध्य प्रदेश के पॉलिटिकल अटायर पर आप कैसा असर देख रही हैं? तीन महीने में चुनाव होना है।
बिल्कुल, देखिए तीन महीने में मध्य प्रदेश विधानसभा के चुनाव और उसके बाद अगर हम कहेंगे तो उसकी तीन चार महीने बाद जो है लोकसभा के चुनाव आ जाएंगे। और जैसा कि आप जिक्र कर रहे थे, मैंने सुना कि कई बड़े फैसलों में ये शामिल हो सकता है, क्योंकि तीन तलाक हो, आर्टिकल 370 का हटाना हो, या माफ़ कीजिएगा आर्टिकल 370 की बात अगर हम करें, उसके बाद जो है ये विशेष सत्र जो बुलाया गया उसमें ये जो बातचीत हुई है और लगातार हवाओं में ये चर्चा है कि One Nation One Election को लेकर बिल जो है वो लाया जा सकता है। प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा ने भी देखिए पूरी तरीके से इस बयान को जो है अच्छे तरीके से घुमा के बताया कि फिलहाल सिर्फ चर्चाएं हैं और हवाओं में है, अगर जनता चाहेगी जनता से जो है फैसला लिया जाएगा, जनता के जनमत के आधार पर फैसला लिया जाएगा और उसी के बाद जो है अगर जनता चाहेगी तो ये बिल लाया जाएगा और One Nation One Election जो है इसको कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन देखिए अगर हम मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो यहाँ पर जो है अगर One Nation One Election का फॉर्मूला आता है, हालांकि एक बहुत जटिल प्रक्रिया है, इसमें काफ़ी समय लगने वाला है क्योंकि कई संवैधानिक चीज़ों को देखते हुए उनके परिप्रेक्ष्य में ही जो है ये फैसला लिया जा सकता है। लेकिन अगर बिल आता है और अगर मध्य प्रदेश का चुनाव इसके असर में आता है तो कहीं ना कहीं ये Congress के लिए एक बड़ी परेशानी बन सकती है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि One Nation One Election में जो सत्ताधारी पार्टी होती है उसको कहीं ना कहीं थोड़ा फ़ायदा मिलते हुए इन सब चीज़ों से नजर आता है। और अभी BJP सत्ता में है, अब BJP सत्ता में रहेगी तो लगातार हमने देखा है कि मोदी लहर जब आती है तो मोदी लहर में जो है BJP को हमेशा फ़ायदा ही मिला है। और ख़ासतौर पर अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो उनतीस में से जो अट्ठाईस लोकसभा सीटें हैं वो फिलहाल अभी BJP के पास है, सिर्फ एक Congress के पास है जो कि कमलनाथ का गढ़ छिंदवाड़ा है। और उसके बाद अगर यहाँ पर मध्य प्रदेश में इस परिप्रेक्ष्य में चुनाव होते हैं तो कहीं ना कहीं Congress के लिए थोड़ी सी देखिए टेंशन वाली खबर हो जाएगी। हालांकि जो आईएनडीआईए की बैठक लगातार मुंबई में चल रही है, लगातार रणनीति बनाई जा रही है। और जिस तरीके से सूत्रों के मुताबिक जैसे ही ये खबर बाहर आई कि One Nation One Election को लेकर चर्चाएं होनी शुरू हो गई हैं, तो विपक्ष में भी जाहिर सी बात है जो विपक्षी एकता दिखा रहा है उसमें भी खलबली मच गई। तो कहीं ना कहीं देखिए अगर जो ये सत्र बुलाया गया है अगर उसमें ये बिल आता है तो जाहिर सी बात है मध्य प्रदेश का चुनाव का जो आ, हम कह सकते हैं पूरा समीकरण है वो अचानक से बदलता हुआ नजर आएगा। क्योंकि देखिए जाहिर सी बात है मध्य प्रदेश के साथ साथ राजस्थान, छत्तीसगढ़ और पूरे पाँच राज्यों में चुनाव है। अगर ये बिल आता है तो कहीं ना कहीं अगर ये पास भर भी होता है तो जनता पर जो है वो खास तौर पर इस पर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा। क्योंकि जो आयोग है उनका ऐसा मानना है कि अगर One Nation One Election होता है तो पुलिस बल जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान नहीं होता। जो पुलिस बल है उसको सिक्योरिटी के साथ अलग अलग जगह पर लगाया जा सकता है। करोड़ों रुपए जो खर्चा होता है इलेक्शन करवाने में, क्योंकि चुनाव आयोग का काम बढ़ता है, विधि आयोग का काम बढ़ता है, सभी का ये मानना है कि अगर One Nation One Election होता है तो उससे कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा जो है सर जो भी आयोग है, जो सरकार है उनको पहुँचेगा और खर्चे इस तौर इसमें काफ़ी तौर पर कम हो जाएंगे। क्योंकि इलेक्शन करवाना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, लेकिन इसको लेकर क्या कुछ प्रक्रिया होगी, क्योंकि बिल पास होगा उसके बाद जो है अलग अलग हम कह सकते हैं हाउसेज में बिल जाएगा, उसके बाद पास होगा, विपक्ष इसको लेकर कितना हंगामा करेगा, क्योंकि स्पेशल सत्र है, खास ये जो सत्र बुलाया गया है तो कहीं ना कहीं चर्चा तो है, जाहिर सी बात होगी ही होगी। लेकिन Modi Sarkar देखिए फिलहाल जिस तरीके से उन्होंने पिछले कुछ फैसले अचानक से लिए हैं, जिन्होंने कई तरीके के परिवर्तन किए हैं, ये अगर फैसला आता है तो ये बड़ा फैसला होगा, मध्य प्रदेश के चुनाव पर इसका खास तौर पर असर पड़ता हुआ नजर आएगा। जी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने अमृतांशी। और एक चीज मैं आपसे ये भी समझना चाहूंगा, ये कहना बहुत जल्दबाजी होगा, हम ये कहने वाले नहीं होते हैं, लेकिन चूंकि ये शब्द पिछले कुछ घंटों से प्रचलित है One Nation One Election, मैंने कुछ रिएक्शंस ये भी सुने कि अगर ऐसा कुछ जल्दबाजी में फैसला लिया जाता है, Modi Sarkar लेती है, तो जाहिर है पांच राज्यों के जो चुनाव होना है वो भी शायद इसकी जद में चपेट में आएंगे, यानी वो भी प्रभावित होंगे। बहरहाल ये चर्चा को हम आगे भविष्य में चर्चा करेंगे। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया, अमृतांशी हमारे साथ जुड़ी इस खबर पर, उनसे हमने चर्चा की।